दोस्तों नमस्कार, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों अपन ने online test सीरीज स्टार्ट कर रखी है और अब तक उसके कुल सत्रह टेस्ट हो चुके हैं। आज ये सत्रहवां टेस्ट है। पाँच जुलाई दो हज़ार बीस को ये टेस्ट हुआ है, जिसका टॉपिक था three phase induction motor. दोस्तों यदि आपने टेस्ट नहीं दिया तो इस कंप्लीट वीडियो को पूरा लास्ट तक और सभी क्वेश्चन जरूर देखना, क्योंकि three phase induction motor से संबंधित आपको पचास ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे जो बहुत कुछ आपको मोटर से संबंधित सिखाएंगे। उम्मीद करते हैं हर बार की तरह प्रश्न आपको पसंद आएंगे। दोस्तों ये भी देखने में आया कि बहुत सारे लड़के सभी क्वेश्चंस को देखते ही नहीं हैं और नेक्स्ट डे उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चन हमारे पास व्हाट्सएप पर सेंड कर देते हैं और वही पूछते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। तो प्लीज़ आप सभी क्वेश्चन को ज़रूर देखें, वीडियो को आप स्पीडली करके देखें कैसे न कैसे। चलिए, इसमें पचास क्वेश्चन आपको ज़रूर सीखने को मिलेंगे। प्रत्येक क्वेश्चन का कारण सहित आपको उत्तर बताएंगे। क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश दोनों में है तो आप इजीली किसी भी लैंग्वेज में उसको समझ सकते हैं। दोस्तों क्वेश्चन अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। अपने दोस्तों को इस वीडियो को आगे शेयर ज़रूर करें। चलिए दोस्तों क्वेश्चन से शुरू करेंगे। आज का क्वेश्चन नंबर वन था कि three phase induction motor के रोटर के घूमने की दिशा किस बात पर निर्भर करती है। इंडक्शन मोटर का रोटर सदैव उसी दिशा में घूर्णन करता है जिस दिशा में रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड रोटेट करता है, यानी घूमने वाले चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में ही सदैव रोटर घूर्णन करता है और ऐसा लेंज के नियम के कारण होता है। हम three phase induction motor के घूमने की दिशा बदलने के लिए सप्लाई के तीनों में से किन्हीं दो फेजों को बदलते हैं, शायद आप सबको ये भी पता होगा। मीन्स सप्लाई के फेज सीक्वेंस पर ही घूमने की दिशा निर्भर करेगी। सप्लाई का फेज सीक्वेंस बदलने से घूमने वाले चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बदल जाती है, फलस्वरूप रोटर की दिशा भी बदल जाती है। क्वेश्चन का आंसर अपना ए रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रेरण मोटर में निम्न में से कौन से हार्मोन्स नेगेटिव सीक्वेंस वाले हार्मोन होते हैं। अब देखो क्वेश्चन ऐसे भी हो सकता है कि कौन से हार्मोन नेगेटिव बल प्रदान करते हैं, या यदि इस हार्मोन को फिल्टर ना किया जाए तो मोटर रोटेट अपोजिट डायरेक्शन में करने लग जाएगी, यानी वो कौन सा हार्मोन है जिसकी वजह से मोटर विपरीत दिशा में भी घूर्णन कर सकती है। तो इनके लिए क्या होता है, मैं आपको सीधा सीधा रिजल्ट उत्तर बताऊं, करना क्या होता है। उस हार्मोन को आपको जिस हार्मोन की गणना करनी होती है एक सौ बीस से उसको मल्टीप्लाई करना होता है, क्योंकि हमारे पास फेजों में डिफरेंस एक सौ बीस डिग्री का होता है। फिर जितना भी आया उसको आपको तीन सौ साठ से डिवाइड करना होता है। यदि ये पूरा पूरा विभाजित हो जाता है तो वो हार्मोन तो स्वतः ही समाप्त हो जाते हैं, इंडक्शन मोटर में यांत्रिक चक्कर के साथ साथ, जैसे तीसरा हार्मोन्स, नौवां हार्मोन्स, ये स्वतः ही समाप्त हो जाते हैं। तीसरा हार्मोन एक चक्कर के बाद समाप्त हो जाता है, नौवां हार्मोन तीन चक्कर के बाद अपने आप समाप्त हो जाता है। अब कुछ हार्मोन ऐसे होते हैं जो समाप्त नहीं होते, तो कुछ एक में क्या होता है कि माइनस के 120 डिग्री का शेष रह जाता है और कुछ हार्मोन ऐसे होते हैं जो प्लस का 120 डिग्री कर जाते हैं। जो माइनस वाले होते हैं वो नेगेटिव सीक्वेंस हार्मोन कहलाते हैं और जो प्लस वाले होते हैं वो पॉजिटिव सीक्वेंस हार्मोन कहलाते हैं। पॉजिटिव सीक्वेंस हार्मोन का एक बेनिफिट होता है कि वो मोटर को फॉरवर्ड ही रोटेट करवाएगा, यानी जिस दिशा में मोटर को घूमना चाहिए था मोटर उसी में रोटेट करती है, तो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। ये मोटर की स्पीड को कम करता है बस, और कुछ नहीं कर सकता। लेकिन जो नेगेटिव सीक्वेंस हार्मोन है वो तो मोटर को अपोजिट बल लगाते हैं, विपरीत दिशा में बल लगाते हैं, जिसके कारण मोटर उल्टी दिशा में भी घूर्णन करना प्रारंभ कर सकती है। तो चलिए बात करते हैं अब इनका पता कैसे लगे नेगेटिव का। सबसे पहले देखो, ठीक है, मैं बात कर ही चुका हूँ कौन से ख़त्म हो जाते हैं, इनके लिए आपको टोटल चीज़ें याद रखनी ही पड़ेगी। ठीक है, मैं एक एग्जांपल दे देता हूँ आपको पाँचवें हार्मोन का। ठीक है, पाँच इंटू एक सौ बीस करो और उसको थ्री सिक्सटी से आप डिवाइड करो। ठीक है, जब इसको आप डिवाइड करेंगे ना तो देखो ये आएगा 600, यानी 600 डिग्री पे ये समाप्त हो जाना चाहिए था। अब देखो 360 डिग्री एक चक्कर में आती है, दो चक्कर में कितनी आएगी 720 डिग्री, यानी फर्स्ट साइकिल में तो ये समाप्त हुआ नहीं। सेकंड साइकिल में जब 720 डिग्री आ रहा है तो ये 600 ही था, माइनस 120 डिग्री एक्स्ट्रा हो गया कि नहीं। हमें 600 डिग्री हार्मोन्स को समाप्त करना था। सेकंड चक्कर में मोटर का यांत्रिक घूर्णन चक्कर हुआ तो कितना हो गया 720, तो माइनस का 120 आया कि नहीं, यानी ये पांचवा हार्मोन जो होता है ना ये विस नेगेटिव हार्मोन की श्रेणी में आता है, सातवां नहीं आएगा। कैसे देखो मैं बताता हूँ, सात इंटू एक सौ बीस करो, ठीक है, कितना आया लगभग अगर कैलकुलेशन आप करोगे तो 1440। इस 1440 को आप 360 के अकॉर्डिंग जब देखेंगे ना तो ये 1200 लगभग 1320 आएगा। ठीक है, तीन चक्कर के बाद, तो तीन या चार चक्कर के बाद में 1320 आएगा, चार चक्कर के बाद आएगा। तो आप देखो 120 ही कम रहा है, राइट, 1440 में से 1320 का घटाओ तो ये 120 पॉजिटिव चक्कर का आया है। तो पांचवा, ग्यारहवां और सातवां ये नेगेटिव सीक्वेंस वाले हार्मोन होते हैं। इसी तरह से सातवां हो गया, तेरहवां हो गया, ये पॉजिटिव सीक्वेंस वाले हार्मोन होते हैं। पंद्रहवां हो गया, ठीक है, ये जैसे सात तेरह पंद्रह दे रखा है ना, ये पॉजिटिव वाले हैं। और ऑटोमेटिक समाप्त कौन से हो जाते हैं, तीसरा, नौवां, ये हार्मोन स्वतः समाप्त भी हो जाते हैं। तो हार्मोन्स पर एक कंप्लीट टॉपिक मैंने डाला हुआ है, ज़रूर आप देखना उसको।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्रेकिंग की किस विधि में सप्लाई वोल्टेज की ध्रुवता बदल देते हैं। हम मोटर में कोई दो फेज चेंज कर देते हैं। इंडक्शन मोटर में ब्रेकिंग की देखो ये तीनों विधियां ब्रेकिंग की तो है ही, जैसे नाम दे रखा है प्लगिंग विधि, और इसका दूसरा नाम होता है ब्रेकिंग मेथड भी इसी को ही बोलते हैं, है प्लगिंग या ब्रेकिंग के नाम से जानते हैं। दूसरी होती है डायनेमिक, यानी जिसमें गतिज में ब्रेक लगाकर करते हैं, और रीजनरेटिव में मतलब फिर से उससे प्रोडक्शन लेना प्रारंभ कर देते हैं, जैसे एज ए जनरेटर चला लेना उसको। तो होता क्या है कि प्लगिंग मेथड में मोटर जब अपनी रोटर गति पर घूर्णन कर रही होती है, मान लीजिए कि सिंक्रोनस स्पीड 1500 आरपीएम थी और मोटर मान लीजिए कि 1440 आरपीएम पर रोटेट कर रही थी, तो रनिंग कंडीशन में क्या करते हैं कि मोटर में एक चेंज रिवर्सल स्विच आता है जिसमें सप्लाई के तीनों फेजों में से कोई दो फेज आपस में बदल देते हैं। तो फेज क्रम जैसे ही बदल जाता है तो मोटर अपोजिट डायरेक्शन में घूमने का प्रयास करती है। हालांकि प्रैक्टिकली ये विधि सक्सेस नहीं है, मोटर जल जाएगी तुरंत, अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगेगा तो, बट अचानक जब रोकना हो, ब्रेक लगाना हो तो इसी विधि को है ये प्लगिंग विधि कहलाती है। नेक्स्ट तो बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, आप कर सकते हो कि ड्यूअल स्टार्टर का उपयोग कहाँ तक करते हैं। सामान्यतः पाँच एच पी तक ही ड्यूअल स्टार्टर का उपयोग करते हैं, डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर का उपयोग, और इसके माध्यम से हम मोटर को ज़्यादातर डेल्टा में ही चलाते हैं, ये डायरेक्ट डेल्टा में रन करवा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चार पोल और 40 हर्ट्ज की एक प्रेरण मोटर तीन प्रतिशत स्लिप गति पर चल रही है तो इसकी रोटर स्पीड कितनी होगी। सबसे पहले सिंक्रोनस स्पीड कैलकुलेट कर लीजिए और उसका 97% कैलकुलेट कर दो। भी तीन परसेंट स्लिप है, इसका मतलब रोटर कितना है, 97% स्पीड पे रोटेट कर रहा है। किसका, सिंक्रोनस गति का 97%। तो सिंक्रोनस गति कैलकुलेट आप कर लीजिए। सिंक्रोनस गति के लिए क्या फॉर्मूला होता है, F into one twenty upon P, frequency one twenty upon pole, और सारे डेटा हमें दे रखे हैं। फ्रिक्वेंसी दे रखी है एक चालीस हर्ट्ज, पोल दे रखे हैं चार। जब आप कैलकुलेशन करोगे तो आंसर आएगा बारह सौ आर पी एम। देखो बारह सौ आर पी एम आया, अब इसका तीन परसेंट निकाल करके या तो छत्तीस आर पी एम आप इसमें से घटा दो, उत्तर आ जाएगा ग्यारह सौ चौंसठ आर पी एम, या फिर आप इसी का डायरेक्ट 97% कैलकुलेट कर दो तब भी उत्तर आ जाएगा, अपना उत्तर भी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक तीन phase induction motor किसके समान है। Three phase induction motor की कार्यप्रणाली बिल्कुल एक ट्रांसफार्मर की भांति ही होती है। फ़र्क इतना सा होता है कि ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी को हम कभी शॉर्ट नहीं करते, हम उस पर लोड कनेक्ट करते हैं, जबकि इंडक्शन मोटर में रोटर छड़ों को हम शॉर्ट करके रखते हैं। इतना सा डिफरेंस है। यानी ट्रांसफार्मर की यदि सेकेंडरी को हम शॉर्ट कर दें तो वो भी एक तरह की इंडक्शन मोटर ही होती है।
इंडक्शन मोटर का स्टेटर जिसको हम सप्लाई देते हैं वो as a transformer primary winding, induction motor का रोटर जो विद्युत चुंबकीय रूप से जुड़ा होता है वो as a transformer secondary winding की तरह कार्य करता है। इसलिए इंडक्शन मोटर भी अन्योन्य प्रेरण यानी म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पर ही आधारित होती है। वर्किंग प्रिंसिपल दोनों का सेम होता है। रोटर और स्टेटर के बीच में कोई विद्युतीय कनेक्शन नहीं होता है, वो दोनों विद्युत चुंबकीय प्रेरण के रूप से जुड़े रहते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कनेक्शन होते हैं उनके बीच में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि double squirrel cage induction motor जो होती है उसमें क्या होता है, हम क्यों उसको डबल केज बोल रहे होते हैं। एक्चुअल में मोटरों, प्रेरण मोटरों का नाम रोटर की संरचना के आधार पर ही रखा गया है। एक मोटर को केज मोटर और दूसरी को वाउंड रोटर मोटर कहते हैं। इसका कारण है कि उसका रोटर वाउंड यानी वाइंडिंग होती है, वो रोटर बंधा हुआ होता है, और इसका रोटर केज यानी पिंजरे के जैसा होता है, शॉर्ट सर्किटेड चालक छड़ें होती है, और दोनों मोटरों में कोई डिफरेंस नहीं है। और जैसे ही रोटर की संरचना में चेंजेज आया, सब चीज़ों में चेंजेज हो गया, स्टार्टिंग बदल गई, टॉर्क चेंज हो गया, करंट चेंज हो गई, मेथड ऑफ स्टार्टिंग, स्लिप, सब कुछ चीज़ें बस इस रोटर की कंस्ट्रक्शन के कारण ही चेंज हुआ। अब केज डबल यानी इस मोटर की संरचना ऐसी है कि इसमें पिंजरे दो होते हैं, और पिंजरा होता कहाँ है? रोटर पर। रोटर की संरचना को ही हम केज कहते हैं। तो इसके रोटर पर दो वाइंडिंग होती है और वो दोनों वाइंडिंग पैरेलल में कनेक्ट होती है। एक को इनर केज बोलते हैं, एक को आउटर केज बोलते हैं। सिंगल केज रोटर मोटर की तुलना में इसका टॉर्क अधिक होता है। अगला अपना क्वेश्चन है कि छः पोल की इंडक्शन मोटर 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पर 1000 आरपीएम पर वो चल रही है, तो इसके बारे में आपको नीचे चार ऑप्शन दिए, उनकी पहचान करनी थी। छः पोल है, 50 हर्ट्ज है और 1000 आरपीएम पर वो मोटर रोटेट कर रही है। ठीक है, इंडक्शन मोटर है, ध्यान से समझिएगा। ठीक है, तो देखो सीधे सीधे हम डी ऑप्शन पर ही चलेंगे, आंसर आपको भी दिख रहा है। स्टेटमेंट इज इनकोरेक्ट, ये कथन ही गलत है, क्योंकि इंडक्शन मोटर सदैव सिंक्रोनस गति से कम गति पर ही चलती है, वो कभी सिंक्रोनस गति पर नहीं चलेगी। यदि सिंक्रोनस गति आ जाती है तो ये तो मैग्नेटिक लॉकिंग हो गया, रोटर और स्टेटर चुंबकीय रूप से लॉक हो गए, इस समय स्लिप जीरो होगी, स्लिप जीरो होते ही इंडक्शन मोटर का टॉर्क भी जीरो हो जाता है, इसलिए इंडक्शन मोटर में तो ऐसा संभव नहीं है, तो स्टेटमेंट अपना गलत है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोटर स्टार्टिंग की किस विधि में स्टार्टिंग धारा उच्चतम होगी? तो जिसमें वोल्टेज कंट्रोल नहीं हो सकती धारा उसमें अधिक होगी। और लगभग आप सब जानते होंगे एक इंडक्शन मोटर स्टार्टिंग के समय रनिंग की कंपैरिजन में पाँच से सात गुना करंट अधिक लेती है। तो ड्यूअल स्टार्टर में ही सबसे ज़्यादा होगी, क्योंकि यह लाइन वोल्टेज को कंट्रोल नहीं कर सकता, स्टार डेल्टा कर लेता है, पहले स्टार में चलाएंगे फिर डेल्टा में, लगभग 58% वोल्टेज ही मिलती है। रोटर रियोस्टेट में भी हम कंट्रोल कर लेते हैं और ऑटो ट्रांसफार्मर में भी हम टेपिंग निकाल करके वोल्टेज को कंट्रोल कर लेते हैं। तो इन दोनों मेथड में तो होता है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा स्टेटमेंट प्रेरण मोटर के टॉर्क के बारे में असत्य है। टॉर्क के बारे में स्टेटमेंट दिया गया है और अपन से पूछा गया है कि गलत स्टेटमेंट कौन सा है। लो स्लिप अगर हो तो समानुपाती है, हाई स्लिप अगर हो तो व्युत्क्रमानुपाती है, दोनों स्टेटमेंट सही है। रोटर प्रतिरोध के समानुपाती है, थोड़ी सी लैंग्वेज चेंज कर देते और तो कोई दिक्कत नहीं है। स्टार्टिंग टॉर्क रोटर प्रतिरोध के समानुपाती होता है। तो डी स्टेटमेंट कैसे गलत हुआ देखिए, आपूर्ति वोल्टेज के समानुपाती नहीं, इंडक्शन मोटर का टॉर्क सप्लाई वोल्टेज के वर्ग के समानुपाती होता है, तो ये गलत हो गया अपना, ठीक है। डी ऑप्शन के बारे में ध्यान रखना, इंडक्शन मोटर का टॉर्क सप्लाई वोल्टेज के वर्ग के समानुपाती होता है, ना कि सीधे समानुपाती। तो इसने सीधे समानुपाती लिखा तो ये गलत हो गया। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, यदि supply frequency 50 hertz, rotor frequency 2 hertz हो और 4 पोल की यदि मोटर हो तो रोटर स्पीड का मान कितना होगा। देखो रोटर की स्पीड का पता कैसे लगे, यदि हमारे पास स्लिप हो तो हम बता सकते हैं, क्योंकि सप्लाई फ्रिक्वेंसी 50 हर्ट्ज और पोल 4 है ना, तो हम सब जानते हैं मोटर की सिंक्रोनस स्पीड कितनी होगी, 1500 आरपीएम। अब इसमें से स्लिप हम माइनस कर देंगे, स्लिप गति घटाएंगे तो रोटर स्पीड हमारे पास आ जाएगी। स्लिप कहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं, स्लिप के लिए ये फॉर्मूला ये रहा, rotor frequency is equal to slip into supply frequency. तो स्लिप कैलकुलेट करने के लिए क्या करना है, रोटर फ्रिक्वेंसी को सप्लाई फ्रिक्वेंसी से डिवाइड कर दो और 100 से उसको मल्टीप्लाई कर देना। दो बटे पचास इंटू हंड्रेड, आंसर कितना आया, चार परसेंट। स्लिप कितनी है, चार परसेंट। पंद्रह सौ आर पी एम का चार प्रतिशत आप निकालोगे तो ये उत्तर आएगा साठ R P M. Motor साठ आर पी एम स्लिप गति के साथ चल रही है तो कितने आर पी एम पर चलेगी, चौदह सौ चालीस आर पी एम पर।
नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि इंडक्शन मोटर में जब स्लिप शून्य हो तो टॉर्क क्या होगा और जब स्लिप इकाई हो तब टॉर्क क्या होगा। तो ये ऊपर के हम बात कर चुके हैं स्लिप और टॉर्क के बारे में। जब लो स्लिप हो तो टॉर्क समानुपाती है और हाई स्लिप हो तो व्युत्क्रमानुपाती है। तो जब इकाई हो तब व्युत्क्रमानुपाती होने की वजह से जीरो हो गया और जीरो है तब जीरो होने की वजह से जीरो हो गया। यानी टॉर्क स्लिप विशेषता वक्र के बारे में यदि हम बात करें तो कैसे चलता है, ये मान लीजिए स्लिप है, प्रारंभ में स्लिप इकाई है तो टॉर्क जीरो, जैसे जैसे स्लिप घटती जा रही है तो टॉर्क बढ़ता जाता है, लेकिन जैसे ही 0.5 के आसपास आ जाती है स्लिप, उसके बाद में यदि स्लिप और घटती है तो टॉर्क भी घटने लग जाता है। ये होता है स्लिप टॉर्क वक्र, राइट। तो जीरो पर भी जीरो होगी और स्लिप इकाई होगी तब भी टॉर्क जीरो ही होगा। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, छः पोल पचास हर्ट्ज की प्रेरण मोटर 970 आरपीएम पर घूर्णन करती है, रोटर धारा की आवृत्ति कितनी होगी? हो गया क्वेश्चन, पहले भी करवा चुके हैं। रोटर फ्रीक्वेंसी के लिए क्या चाहिए? Slip into supply frequency. Induction motor के रोटर की फ्रीक्वेंसी दो कारकों पर निर्भर करती है, स्लिप एंड सप्लाई फ्रीक्वेंसी। देखो स्लिप हमें दिया नहीं है, कैलकुलेट करना पड़ेगा। छः पोल पचास हर्ट्ज की मोटर है, सिंक्रोनस गति आएगी एक हज़ार आरपीएम। रोटर स्पीड कितनी है? 970 आरपीएम। आप स्लिप कैलकुलेट करोगे तीन परसेंट आएगी। जब तीन प्रतिशत स्लिप आ गई तो उससे हम कैलकुलेट कर देंगे, रोटर फ्रिक्वेंसी आएगी एक पॉइंट पाँच hertz. I think easy question है और इस तरह के प्रश्न पहले मैंने बहुत करवाए हैं, तो उम्मीद है सब लोगों को अच्छे से समझ में आ जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा शब्द प्रेरण मोटर से संबंधित नहीं है? इंडक्शन मोटर में जिसका कोई लेना देना नहीं हो। देखो कोगिंग, क्राउलिंग, जॉगिंग होते हैं, हंटिंग नहीं होता। हंटिंग सिंक्रोनस मशीनों से संबंधित है, चाहे वो सिंक्रोनस मोटर हो चाहे वो सिंक्रोनस जनरेटर हो, उनमें हंटिंग होती है। हंटिंग को हिंदी में दोलन बोलते हैं। कोगिंग होता है चुंबकीय लॉकअप होना, क्राउलिंग होता है बहुत कम स्पीड पर चलना, जॉगिंग होता है मोटर में होल्डिंग कॉन्टैक्ट ना हो, रुक रुक कर मोटर को चलाना, जब जब स्टार्ट कमांड दी जाती है तब तब मोटर चलती है, स्टार्ट कमांड छोड़ देते हैं मोटर बंद हो जाती है। ये कहलाता है इंचिंग या जॉगिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑटोमेटिक स्टार डेल्टा स्टार्टर में कॉन्टेक्टर कितने होते हैं? देखो कॉन्टेक्टर तो तीन ही होते हैं, कौन कौन से? मेन, स्टार और डेल्टा। प्रारंभ में मेन और स्टार पिकअप होते हैं और एक टाइमर लगा रहता है। तो टाइमर कॉन्टेक्टर में नहीं आता, टाइमर अलग चीज़ है, कॉन्टेक्टर अलग चीज़ है।
तो जैसे ही निर्धारित समय होता है 20-30 सेकंड का, मोटर 75% एंड अबव स्पीड लगभग प्राप्त कर लेती है, तो ये टाइमर क्या करता है, स्टार के कॉन्टेक्टर की सप्लाई डिस्कनेक्ट कर देता है और डेल्टा वाले की ऑन कर देता है। इसमें N O N C contact होते हैं, चेंज होकर एन सी एन ओ बन जाते हैं। तो फिर मेन तो पिकअप रहता है, ये बाद में डेल्टा पिकअप हो जाता है। पहले स्टार ड्रॉप होता है, फिर डेल्टा पिकअप होता है, तो मोटर डेल्टा में रन करती है। तीन कॉन्टेक्टर होते हैं। हालांकि डायरेक्शन अगर हमें दोनों दिशाओं में चेंज करवानी हो तो फिर आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा। ऐसे समय में फिर कॉन्टेक्टर चार होते हैं, फॉरवर्ड के, रिवर्स के। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑटोमेटिक स्टार डेल्टा स्टार्टर से प्रचालित मोटर स्टार में बिल्कुल संतोषजनक कार्य करती है, लेकिन डेल्टा में कन्वर्ट ही नहीं हो रही है। देखो, स्टार से डेल्टा में कन्वर्ट करने का काम टाइमर का होता है, इसलिए प्रॉब्लम भी किस हिस्से में है, टाइमर में ही प्रॉब्लम है। मोटर स्टार में बिल्कुल सही चल रही है तो स्टार कॉन्टेक्टर में कोई प्रॉब्लम नहीं, मेन कॉन्टेक्टर में भी नहीं, क्योंकि मेन और स्टार की वजह से ही तो चल रही है। डेल्टा में तो अभी वो गई नहीं, तो डेल्टा काम कैसे कहते हैं, तो टाइमर में प्रॉब्लम है। हाँ, यदि डेल्टा में जाते ही ट्रिप हो जाती तब डेल्टा कॉन्टेक्टर में प्रॉब्लम है, लेकिन अभी तो टाइमर है क्योंकि उसने चेंज ओवर दिया ही नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्लिप रिंग और केज मोटर में सिमिलरिटी क्या है। दोनों के स्टेटर में सिमिलरिटी होती है, वही सिलिकॉन स्टील की कोर, सेमी क्लोज्ड स्लॉट, 120 डिग्री के डिफरेंस पर तीन वाइंडिंग, स्टार या डेल्टा में जोड़ करके तीन फेज की सप्लाई देते हैं तो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बनता है। सेम होता है, लेकिन बाकी रोटर की कंस्ट्रक्शन चेंज होती है जिसकी वजह से सब फैक्टर्स बदल जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंडक्शन मोटर की गति कितनी होती है। पहला पॉइंट तो ऐसे याद रखें, एक इंडक्शन मोटर की गति सदैव सिंक्रोनस गति से कम होती है। अब कितनी कम होती है, तो सिंक्रोनस गति में वन माइनस स्लिप होती है, यानी एक माइनस स्लिप करके सिंक्रोनस गति से मल्टीप्लाई कर दो, उत्तर आ जाएगा। फॉर एग्जांपल चार परसेंट स्लिप है तो चार प्रतिशत ना रख के आपको जीरो पॉइंट जीरो चार रखना होगा, तो एक माइनस जीरो पॉइंट जीरो चार करेंगे तो कितना आएगा, जीरो पॉइंट नाइन सिक्स, यानी सिंक्रोनस गति का इंटू कर दो जीरो पॉइंट नाइन सिक्स। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि होल्डिंग हेतु प्रयुक्त सहायक संपर्क कहाँ संयोजित होता है। हम किसी मोटर में एग्जाम्पल के तौर पर ड्यूअल स्टार्टर ले लेते हैं। स्टार्ट कमांड जब देते हैं तो मोटर स्टार्ट हो जाती है, लेकिन जैसे ही हमने स्टार्ट बटन को छोड़ दिया तो वो तो एक तरह से पुश बटन होता है, स्प्रिंग युक्त स्विच होता है, जैसे ही हम छोड़ देंगे वो तो फिर से एन हो जाएगा, लेकिन उसके बाद भी मोटर लगातार चलता रहता है, तो एनवीसी को लगातार सप्लाई फिर एक एनओ और होता है और उसको ऑक्सिलरी एनओ बोलते हैं, जो होल्डिंग के उद्देश्य से ही लगाया गया था, और ये स्टार्ट बटन के बिल्कुल पैरेलल में होता है और मेन कॉन्टेक्टर के साथ इसकी लॉकिंग होती है। तो इस तरह से कनेक्ट होता है ये कि इसमें भी सप्लाई आती है। मेन कॉन्टेक्टर के साथ लॉकिंग होने की वजह से ये एनसी बन जाता है, तो फिर सप्लाई इसके थ्रू एनवीसी को लगातार मिलती रहती है। यानी बाद में हमने स्टार्ट बटन को छोड़ दिया तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। स्टार्ट बटन के समांतर में सी ऑप्शन रहेगा अपना। और नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि डीओएल स्टार्टर से तुलना करने पर स्टार डेल्टा स्टार्टर विधि में क्या होगा। भी डीओएल करंट को कम नहीं कर सकता, वो पूरी लाइन वोल्टेज के साथ मोटर को स्टार्ट करता है, जबकि स्टार डेल्टा क्या करता है, पहले स्टार में चलाएगा और फिर डेल्टा में, मतलब करंट कंट्रोल हो जाएगा। तो स्टार डेल्टा की स्टार्टिंग धारा जो है वो कम होगी, डीओएल स्टार्टर में ज़्यादा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नो लोड पर परिचालित इंडक्शन मोटर का पावर फैक्टर कैसा होगा। नो लोड पर मोटर का पावर फैक्टर बहुत कम होता है और इंडक्शन मोटर है तो लेगिंग तो होगा ही होगा, तो 0.2 लेगिंग के आसपास होता है, 0.1 से 2 होता है, जो भी आंसर आपको मिल जाए कर सकते हो आप। करंट भी कम होती है, लगभग 30 से 40% इस समय मोटर करंट लेती है और आउटपुट ज़ीरो है, इसलिए इस समय मोटर के द्वारा जो भी शक्ति हानि करवाई जाती है वो कांस्टेंट लॉस के बराबर होता है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा रोटर स्लिपरिंग मोटर में उपयोग होता है। इंडक्शन मोटरों के रोटर दो तरह के होते हैं, वाउंड रोटर और केज रोटर। सिंक्रोनस मोटरों के रोटर दो तरह के होते हैं, सेलिएंट पोल, बेलनाकार रोटर। तो इंडक्शन में स्लिपरिंग का होता है वाउंड और केज मोटर के होते हैं तीन तरह के, सिंगल केज, डबल केज और डीप बार केज। ये तीनों केज मोटर के हैं और वाउंड रोटर जो है वो केवल स्लिपरिंग मोटर का है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि एक तीन phase induction motor constant load पर चल रही है, अचानक एक फेज उड़ जाता है तो क्या, इसे सिंगल फेजिंग दोष के नाम से जानते हैं, ध्यान रखना। यदि मोटर लोड पर पहले से चल रही हो, तीन परिस्थितियां होती है इसकी वजह से ध्यान रखना। तो यदि मोटर लोड पर पहले से चल रही होती है तो वो मोटर लगातार चलती रहेगी, कोई फर्क नहीं पड़ेगा उस पर, फर्क इतना सा पड़ेगा कि उसकी करंट बढ़ जाएगी। जो शेष दो फेज है ना वो ज़्यादा करंट लेनी शुरू कर देते हैं एंड फाइनली उन दोनों में हाई करंट की वजह से ओवरलोड रिले आ जाता है। थर्मल ओवरलोड रिले होती है ना, वो रिले आ जाती है और मोटर ट्रिप तो हो जाती है, पर कई बार जलने से बचती नहीं है मोटर, ये भी ध्यान रखना होगा। तो मोटर लगातार चलती रहेगी लेकिन अधिक धारा लेगी, वो अन्य फेजों में अधिक धारा लेना शुरू कर देती है। यदि ऐसा स्टार्टिंग के समय ही हो जाता है और लोड भी दिया हुआ था तो मोटर चलेगी नहीं, केवल आवाज़ करेगी, कंपन करेगी। स्टार्टिंग के समय हुआ लेकिन मोटर पर लोड नहीं था, मोटर धीमी गति से चलेगी।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। इंडक्शन मोटर में रोटर का प्रतिरोध 0.12 ओम, रोटर का रिएक्टेंस 4 ओम, मैक्सिमम टॉर्क के लिए स्लिप कितनी होनी चाहिए? देखो अधिकतम टॉर्क के लिए शर्त होती है कि रोटर प्रतिरोध जो है वो स्लिप इंटू रोटर प्रतिघात के बराबर होना चाहिए। बस कैलकुलेशन कर दो, स्लिप आ जाएगी। यानी स्लिप ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, रोटर प्रतिरोध में रोटर प्रतिघात का भाग देंगे, प्रतिशत में कैलकुलेट करना है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। जीरो पॉइंट बारह बटे चार इंटू हंड्रेड करेंगे, आंसर कितना आएगा अपना, तीन परसेंट। क्वेश्चन का आंसर आपको ए करना है, तीन प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंडक्शन मोटर का पावर फैक्टर के बारे में कथन कौन सा सही है। तो ये याद रखना, नो लोड पर हम बात कर भी चुके हैं, पावर फैक्टर 0.1 से 0.2 होता है। जैसे जैसे भार बढ़ता जाता है मोटर का पावर फैक्टर भी बढ़ता जाता है, और जब मोटर अपना पर्याप्त लोड ले लेती है तो पावर फैक्टर थोड़ा सा घटता है और अपने रेटेड मान पर आ जाता है। जैसे 0.1 से स्टार्ट हुआ था, एक बार 0.95 तक जाएगा, फिर नीचे आकर के रुक जाता है, जैसे 0.88, 0.85 के आसपास। तो उच्च भार पर उच्च और निम्न भार पर निम्न होता है, ये ध्यान रखें आप। पावर फैक्टर उच्च भार पर उच्च होता है, निम्न भार पर निम्न होता है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि निम्न में से मोटर स्टार्टिंग की कौन सी विधि स्लिपरिंग मोटर में उपयोग की जाती है। स्लिपरिंग इंडक्शन मोटर को स्टार्ट करने का एक ही तरीका है और वो है रोटर रियोस्टेट। रोटर में बाहरी थ्री फेज का रेजिस्टेंस जोड़ेंगे, एक ही विधि होती है स्टार्ट करने की। स्टार डेल्टा, डीओएल और ऑटो ट्रांसफार्मर, ये तीनों विधियाँ स्क्विरल केज इंडक्शन मोटर पर अप्लाई की जाती है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि जब स्लिप नेगेटिव हो तो एक इंडक्शन मोटर कहाँ पर चालित होती है। इंडक्शन मोटरों में स्लिप के बारे में तीन बातें हैं, नेगेटिव स्लिप हो, स्लिप दोगुनी हो जाए और स्लिप जीरो से एक के बीच में हो, यानी शून्य से भी कम हो जाए, माइनस हो जाए, दोगुनी हो जाए और जीरो से इकाई के बीच में हो। तीन तरह का परिचालन है। जब स्लिप नेगेटिव हो तो इसका मतलब क्या हुआ, रोटर स्पीड जो है वो सिंक्रोनस गति से ऊपर चली गई, और ऐसा तो तभी होता है जब रोटर को हम बाहर से चला रहे हैं, बाहर से यांत्रिक ऊर्जा दे रहे हैं, इसका मतलब वो एक तरह का जनरेटर है। तो स्लिप नेगेटिव होती है तो मोटर जनरेटिंग मोड में चलती है। जब स्लिप दोगुनी होती है तो वो ब्रेकिंग मोड में होती है, और वही मैं बात कर रहा था, अचानक फेज क्रम बदल दिया। मोटर को चलना चाहिए था क्लॉकवाइज में 1500 आरपीएम पर, मोटर चल रही है एंटी क्लॉकवाइज 1500 आरपीएम पर, कितना हो गया, 3000 आरपीएम हो गई, स्लिप दोगुनी हो गई। मोटरिंग मोड में यानी सामान्य परिचालन, तो इस दौरान स्लिप जीरो से इकाई के बीच में होती है, ना तो जीरो होनी चाहिए ना एक होनी चाहिए।
नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी विधि तीन फेज पिंजरा मोटर की गति नियंत्रण की विधि है? स्क्विरल केज इंडक्शन मोटर में स्पीड कंट्रोल की विधि पूछी गई है। प्लगिंग विधि रोकने की होती है, स्टार डेल्टा स्टार्ट करने की विधि है, सेंट्रीफ्यूगल क्लच इसमें होता नहीं है, वो केवल अपन सिंगल फेज में ही काम में लेते हैं। पोल की संख्या बदलने से मोटर की स्पीड हम बदल सकते हैं, तो पोल परिवर्तन जो है ये स्पीड बदलने की विधि है। इसमें देखो अब तीन क्वेश्चन बनते हैं। स्पीड परिवर्तन करने की विधि कौन सी हो गई? पोल परिवर्तन। स्टार्ट करने की विधि कौन सी हो गई? Star delta. रोकने की विधि कौन सी होगी? प्लगिंग। यानी ऑप्शन यही रहते हुए हम चाहते तो तीन क्वेश्चन आप इसमें बना सकते हो। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन आ चुका है जिसके बारे में मैं ऊपर एक्सप्लेन भी कर चुका हूँ, शायद इसको डिटेल से दोबारा बोलने की ज़रूरत नहीं होगी। मोटरिंग मोड में प्रचालित अवस्था में मोटर में स्लिप का मान कितना होता है? इकाई और जीरो के बीच में दो से पाँच परसेंट होती है सामान्यतः, यानी स्लिप जीरो से अधिक होगी लेकिन एक से कम होगी जब एज ए मोटर इसको चलाएंगे। जनरेटर के रूप में चलाएंगे तो नेगेटिव होगी और ब्रेकिंग मेथड में दो गुना होगा। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, दो इंडक्शन मोटर में कैस्केड कंट्रोल हमारे पास है, भिन्न भिन्न रूप में हम उनसे कितनी स्पीड प्राप्त कर सकते हैं। कैस्केड को हिंदी में सोपान नियंत्रण बोलते हैं। तो सोपानी कंट्रोल जब काम में लेना हो तो हम चार स्पीड उनसे ले सकते हैं। कैसे देखो, पहली विधि दोनों के पोल क्यूमुलेट तरीके में हो, यानी दोनों के पोल एक दूसरे से संयोगी स्वभाव के हो। दूसरा, दोनों एक दूसरे में डिफरेंशियल हो जाए। तीसरा, एक बार में किसी एक को ही यूज करें। और चौथा, एक बार में दूसरे को यूज कर लें। यानी इसमें P one plus P two, इसमें P one minus P two, इसमें अकेला पी वन, इसमें अकेला पी टू। तो कितनी स्पीड कंट्रोल हो गई? चार। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि इंडक्शन मोटर की इनपुट 30 किलोवाट, स्टेटर में कुल हानियाँ 5 किलोवाट, स्लिप का मान 4%, रोटर को प्राप्त शक्ति और उसके द्वारा उत्पन्न यांत्रिक शक्ति कितनी होगी। रोटर को जो मिलेगी उसमें से कॉपर लॉस घटा दो, बदले में यांत्रिक ऊर्जा मिल जाती है। रोटर को कितनी मिली, मोटर इनपुट में से स्टेटर की हानियाँ घटा दो। हमने root three V L I L cos theta से मोटर को 30 किलोवाट दिया। स्टेटर में टोटल 5 किलोवाट उसने सारी बता दी जोड़ करके, iron loss, copper loss, mechanical loss जो भी हुआ सारी, दो ही होती है आयरन और कॉपर स्टेटर में, तो दोनों जोड़ करके दे दी। कितनी बची? 25 किलोवाट। ये 25 किलोवाट पावर एयर गैप में ट्रांसफ़र हो गई जो रोटर के लिए एज ए इनपुट थी, तो 25 किलोवाट हो गया। अब रोटर में उत्पन्न यांत्रिक शक्ति कितनी होती है, तो रोटर क्या करता है कि बदले में कॉपर लॉस घटा लेता है। तो रोटर का कॉपर लॉस ज्ञात कर लो। कॉपर लॉस के लिए क्या फॉर्मूला है? अंशीय slip into rotor input power. 25 kilowatt को कर लीजिए, इससे मल्टीप्लाई एक किलोवाट आएगा। रोटर में कॉपर लॉस 1000 वाट का हुआ, कितना बचा पीछे? 24 किलोवाट। 24 किलोवाट को यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट कर देगा। क्वेश्चन का आंसर अपना ए रहेगा, 25 किलोवाट 24 किलोवाट। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि इंडक्शन मोटर की स्पीड कंट्रोल की विधि वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी रेशियो वाला, तो इसमें वीएफ का अनुपात हमेशा नियत रखते हैं, जिससे क्या होता है कि फ्लक्स नियत रहता है, और फ्लक्स नियत रहेगा तो मोटर का टॉर्क नियत रहता है। यही तो पूछा था कि इंडक्शन मोटर की स्पीड कंट्रोल करने वाली वोल्टेज फ्रीक्वेंसी रेशियो वाली विधि में हमें क्या प्राप्त होगा? हमें नियत टॉर्क मिलेगा, टॉर्क हमेशा कांस्टेंट रहेगा, क्योंकि इंडक्शन मोटर का टॉर्क फ्लक्स के समानुपाती है और फ्लक्स जो है वो वोल्टेज फ्रीक्वेंसी रेशियो के समानुपाती है। इस रेशियो को हमेशा कांस्टेंट रखते हैं, जो वीएफडी काम में लेते हैं ना आजकल, वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव जिसको बोलते हैं, आजकल तो वी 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 एफ डी आ गया, variable voltage variable frequency drive आ गया। तो ये वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी दोनों को वेरी करके क्या करेगा, इस रेशियो को कांस्टेंट रखेगा। रेशियो कांस्टेंट रखेगा तो टॉर्क चेंज नहीं होगा, यानी मोटर चलती रहती है, स्पीड ऊपर नीचे होती रहती है, लेकिन टॉर्क बनाए रखती है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि डीओएल स्टार्टर में मोटर को शॉर्ट सर्किट के सापेक्ष सुरक्षा प्रदान करने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं। डीओएल स्टार्टर में थर्मल ओवरलोड रिले होती है, इसलिए जब शॉर्ट सर्किट हो तो रिले प्रचालित हो नहीं पाती है, क्योंकि रिले केवल ओवरलोड के समय ही ऑपरेट होती है, क्योंकि थर्मल ओवरलोड रिले मंद प्रचालन मानी जाती है, यानी स्लो ऑपरेटिंग होती है, क्योंकि गर्म होकर द्विधात्विक पत्ती हटती है, बायोमेट्रिक स्ट्रिप होती है, तो उसमें टाइम लगता है। इसलिए शॉर्ट सर्किट से बचाव के लिए बैकअप फ्यूज का उपयोग करते हैं। ओवरलोड रिले जो है वो ओवरलोड के टाइम ऑपरेट हो जाती है, उस समय फ्यूज नहीं उड़ता, प्रोटेक्शन हो जाती है। एनवीसी 9 वोल्ट के अगेंस्ट सुरक्षा देती है, और होल्डिंग कॉइल तो कॉन्टेक्टर कॉइल का ही नाम है जिसको हम एनवीसी कहते हैं। 9 वोल्ट कॉइल, होल्डिंग कॉइल और कॉन्टेक्टर कॉइल, ये तीनों नाम उसी के हैं। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि स्क्रोल केज इंडक्शन मोटर में रोटर खांचों को कुछ तिरछा क्यों बनाया जाता है, स्क्यू स्लॉट क्यों होते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम की दृष्टि से भी इंपॉर्टेंट है। तीन चार बेनिफिट मिलते हैं। सबसे पहला, कोगिंग समाप्त हो जाती है। कोगिंग कह सकते हैं या मैग्नेटिक लॉकिंग कह सकते हैं, तो चुंबकीय लॉकअप कभी नहीं होगा। दूसरा, uniform torque during running condition, परिचालन अवस्था के दौरान मोटर एक अच्छा टॉर्क प्रदान करेगी। मैग्नेटिक हमिंग जो है वो भी कम हो जाती है, यानी चुंबकीय कंपन और गुंजन जो होते हैं वो भी इससे नहीं होते। तो ये तीन बेनिफिट हमें इससे मिलते हैं।
नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि एक इंडक्शन मोटर अपनी निर्धारित गति के सातवें भाग पर चलती है और ये फिनोमेना, ये घटना क्या कहलाती है? तो सिंपल ही है, शायद बात करने की ज़रूरत नहीं है, पहले बहुत बार बात कर चुके हैं। ये है क्राउलिंग, हिंदी में बोलते हैं रेंगना। एक इंडक्शन मोटर अपनी निर्धारित गति के सातवें भाग पर चलती है तो ये क्राउलिंग कहलाती है और ऐसा उसके सातवें हार्मोन्स के कारण ही होता है। ठीक है, देखो सम हार्मोन जितने ही है वो तो यांत्रिक चक्र के साथ समाप्त हो ही जाते हैं। विषम हार्मोन्स में से भी तीसरा और नौवां तो समाप्त हो जाते हैं, पांचवा और सातवां मोस्टली इफेक्ट डालते हैं, इनको हालांकि फिल्टर कर देते हैं, रखते तो किसी को भी नहीं है। तो पांचवा हार्मोन नेगेटिव बल लगाता है और सातवां फॉरवर्ड बल लगाता है। तो इस सातवें हार्मोन्स की वजह से क्राउलिंग उत्पन्न होती है। तो ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि क्राउलिंग का कारण क्या है, तो फिर आपको आंसर देना है हार्मोन्स की उपस्थिति, जो हार्मोन्स होते हैं उनकी वजह से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब तीन phase induction motor का स्विच ऑन किया जाता है तो रोटर फ्रीक्वेंसी यानी स्टार्टिंग के समय स्टैंड स्टील की पोजीशन पर, उस समय रोटर में कोई स्पीड नहीं होती है, रोटर गति नहीं करेगा तो ईएमएफ कहाँ से उत्पन्न होगा, ईएमएफ नहीं है तो उसकी फ्रीक्वेंसी कहाँ से होगी, इसलिए उतनी ही होती है जितनी सप्लाई की फ्रीक्वेंसी होती है। क्यों? क्योंकि स्लिप इकाई मानते हैं। ध्यान रखिएगा, रोटर फ्रीक्वेंसी के लिए क्या formula, slip into supply frequency. तो हम स्लिप को उस समय 100% मानते हैं, इसलिए वो सप्लाई फ्रीक्वेंसी की क्या होती है, बराबर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केज मोटर से तुलना करने पर स्लिप रिंग मोटर में क्या होगा? तो स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर से स्टार्टिंग टॉर्क अधिक और धारा कम होती है। टॉर्क अधिक इसलिए होता है कि रोटर में बाहरी प्रतिरोधक लग जाता है और प्रतिरोधक के कारण ही धारा कंट्रोल भी हो जाती है, यानी केज मोटर की अपेक्षा टॉर्क अधिक होगा और धारा निम्न होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गति नियंत्रण की कौन सी विधि स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर में प्रयुक्त नहीं की जा सकती? देखो ये विधियां तो टोटल ही स्पीड कंट्रोल की है, लेकिन इनमें से पोल की संख्या परिवर्तन वाली विधि ऐसी है जिसको स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर में नहीं लगाया जा सकता। क्यों? इसके कारण होते हैं। इसका कारण ये है कि स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर के रोटर पर भी वाइंडिंग होती है और ये ध्यान रखें रोटर में हमेशा उतने ही पोल बनते हैं जितने स्टेटर में हो। अब केज मोटर में तो रोटर स्वतः ही पोल का निर्माण करता है, इसलिए वहाँ तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर में जितने पोल के लिए स्टेटर को वाउंड किया था रोटर भी उतने ही पोल के लिए वाउंड किया जाता है, वो स्वतः ही पोल नहीं बनाता। तो यदि स्टेटर के पोल हमने चेंज कर दिए तो रोटर के भी पोल चेंज करने पड़ते हैं, इसलिए इस विधि का उपयोग स्लिप रिंग मोटर में नहीं करते। केज मोटर में कर लेंगे क्योंकि वहाँ रोटर पर कोई वाइंडिंग नहीं होती है, पोल का निर्माण रोटर में स्वतः ही होता है।
अगला क्वेश्चन है, डीएल स्टार्टर में एनवीसी क्या करती है? नो वोल्ट के अगेंस्ट प्रोटेक्शन देती है, नाम से ही पता लग रहा है, नो वोल्ट कॉइल, यानी जब सडनली सप्लाई में फेलियर आ जाता है तो ये ट्रिप करवा देगी, अब दोबारा अगर आ गया तो ये चलने नहीं देगी। तो जो अगेंस्ट सप्लाई फेलियर आता है, अचानक सप्लाई में फेलियर हो जाता है, उसके दौरान हमें सुरक्षा देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंडक्शन मोटर में रोटर ब्लॉक टेस्ट क्यों करते हैं? रोटर को बाहरी बल लगा करके रोक देते हैं, ट्रांसफार्मर में शॉर्ट सर्किट और डीसी मोटर में ब्रेक टेस्ट ऐसे ही होता है, और ये कॉपर लॉस और पूर्ण भार एफिशिएंसी के लिए होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि रोटर में कोई कॉपर लॉस नहीं हो तो, देखो रोटर में कॉपर लॉस निर्भर करता है स्लिप पर। रोटर में कॉपर लॉस शून्य होने का मतलब है कि स्लिप जीरो हो, और स्लिप जीरो होने का मतलब क्या है कि सिंक्रोनस गति और रोटर गति क्या है, बराबर। इसका मतलब हो गया कि रोटर में कोई कॉपर लॉस नहीं है, मोटर में कोई स्लिप नहीं है, कोई स्लिप नहीं यानी मोटर सिंक्रोनस गति पर घूर्णन कर रही है। यदि स्लिप नहीं हो तो रोटर सिंक्रोनस गति पर घूर्णन करेगा, डी ऑप्शन रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पूर्ण भार पर प्रचालित तीन फ़ेज़ इंडक्शन मोटर में नगण्य है, इनमें से कौन सा ऐसा है जिसको हम नेगलेक्ट कर देंगे? Three phase induction motor full load पर चल रही है। Three phase induction motor जब फुल लोड पर चलती है तो उसमें स्लिप बहुत कम होती है। स्लिप कम होने से रोटर फ्रीक्वेंसी भी बहुत कम होगी, इसलिए रोटर में लोहे हानियाँ नगण्य होगी। रोटर आयरन लॉस का मान लगभग नेगलेक्ट हो सकता है, नगण्य ही मानते हैं, गणना करते ही नहीं है। क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि कोई फ्रीक्वेंसी है ही नहीं और आयरन लॉस फ्रीक्वेंसी पर ही निर्भर करती है। रोटर की फ्रीक्वेंसी कितनी होगी? One hertz, one point five hertz, two hertz. Next अपना क्वेश्चन है कि प्रेरण मोटर की नो लोड करंट उसकी फुल लोड करंट की कितनी होती है? लगभग 30 से 40 परसेंट होती है। जैसे मोटर 100 एम्पियर करंट लेती है पूर्ण भार पर, तो बिना भार के ये 30 से 40 एम्पियर अगर करंट लेती है तो बिल्कुल सही मोटर मानी जाती है, इससे कम भी नहीं होनी चाहिए। यदि मोटर 5-10 एम्पियर करंट ले रही है तो भी गड़बड़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंडक्शन मोटर में रोटर की आउटपुट 30 किलोवाट है और 4% स्लिप है तो रोटर में कॉपर लॉस कितना होगा? अब देखो, रोटर में कॉपर लॉस ज्ञात करने के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है slip into rotor input power, जबकि ये तो रोटर की आउटपुट दे रखी है। देखो रोटर की यदि इसके अकॉर्डिंग देखें तो 1200 वाट बन रहा है, लेकिन ये तो आउटपुट है 30 किलोवाट, तो इनपुट कितनी होगी? तो एक तो आप अगर सीधा सा अंदाज़ा लगाएँ तो 1200 वाट से अधिक होगी, 1200 वाट से अधिक के दो ऑप्शन थे, 1300 वाट भी तो दिया हुआ है। तो रोटर की इनपुट ज्ञात करने के लिए एक फॉर्मूला और होता है कि आउटपुट जो है ना उसमें वन माइनस स्लिप से डिवाइड कर दो, उत्तर आ जाएगा।
आउटपुट कितनी है? तीस किलोवाट। एक माइनस स्लिप करेंगे यानी one minus zero point zero four करेंगे तो ये आएगा zero point nine six. Zero point nine six से जब आप उससे डिवाइड करोगे ना तो ये आएगी इकतीस हज़ार दो सौ पचास वाट। अब आप चाहो तो सीधा सीधा भी कर दो। रोटर की इनपुट है इकतीस दो सौ पचास, आउटपुट है तीस हज़ार वाट, तो कितना आया? बारह सौ पचास वाट। और नहीं तो आप इससे भी कर सकते हो, इकतीस दो सौ पचास चार बटे सौ कर दो, इससे भी उत्तर आएगा बारह सौ पचास वाट का कंजप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रेरण मोटर की कार्यप्रणाली किसके समान है? तो ये तो हो ही चुका है, ट्रांसफार्मर के जैसी है और सेकेंडरी शॉर्ट हो ऐसा ट्रांसफार्मर होना चाहिए और म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पर वो कार्य करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रेरण मोटर में सिंक्रोनस वाटेज का मतलब क्या होता है? सिंक्रोनस वाटेज का मतलब ये होता है कि रोटर पर जो शक्ति इनपुट मिलती है ना, वो सिंक्रोनस वाट के रूप में मानी जाती है। उतने वाट सिंक्रोनस है एक तरह से, जिनको हमें काम में लेना होता है लॉसेज स्टेटर वाले माइनस होने के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रेरण मोटर में टॉर्क और स्लिप कर्व की आकृति कैसी होती है? तो करवा चुका हूँ ये ग्राफ तो मैं आपको पहले। हाई स्लिप के व्युत्क्रमानुपाती, लो स्लिप के समानुपाती। प्रारंभ में स्लिप घटने पर टॉर्क बढ़ता है और बाद में स्लिप घटने पर घटता है। पूरी तरह से आयताकार भी नहीं हुआ, लेकिन है आयत के जैसा ही, इसलिए रेक्टेंगल हाइपरबोला आयताकार परवलय कहलाता है। अगला क्वेश्चन, डबल केज रोटर में आउटर केज कैसी होती है? दो तरह की केज होती है, आउटर और इनर। आउटर केज जो होती है उसका प्रतिरोध अधिक और इंडक्टेंस निम्न होता है। फिर आंतरिक वाली इसके जस्ट अपोजिट हो जाएगी ना, रेजिस्टेंस लो और इंडक्टेंस हाई हो जाएगा। छः पोल पचास हर्ट्ज की मोटर नौ सौ सत्तर आरपीएम पर चल रही है, परसेंटेज स्लिप कितनी होगी? हो जाएगी एक हज़ार आरपीएम अपने कैलकुलेशन करेंगे, नौ सौ सत्तर ये है, तीन परसेंट आएगा। सिंपल क्वेश्चन है, समझाने की ज़रूरत ही नहीं है, इसकी ज़रूरत तो पहले भी पड़ी थी हमें। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंडक्शन मोटर में नो लोड टेस्ट क्यों किया जाता है? नो लोड टेस्ट से हम कांस्टेंट लॉसेज का पता कर लेते हैं, शून्य भार पर पावर फैक्टर का पता लग जाता है, शून्य भार पर धारा की गणना भी हो जाती है। क्वेश्चन का आंसर अपना ए रहेगा। तो दोस्तों ये थे पचास क्वेश्चन इंडक्शन मोटर से संबंधित। उम्मीद करते हैं कि बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। यदि क्वेश्चन अच्छे लगे हैं, एक्सप्लेन करने का तरीका पसंद आया है, तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, अपने दोस्तों को आगे फॉरवर्ड ज़रूर करना। आप यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।